अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome back to my channel। और आज मैं आप लोगों के साथ में शेयर करने वाली हूँ पाए बनाने की रेसिपी, वो भी बहुत ही आसान तरीके के साथ में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे मैंने ले लिए है बकरे के पाए और ये नंबर्स में एट है, आठ बकरे के पाए लिए हैं मैंने और इसे अच्छी तरह से धो लिया है, साफ़ कर लिया है। और मैंने थ्री मीडियम साइज़ की अनियन ली है जिसे पीस लिया है मैंने, और इसमें पीसते वक्त बिल्कुल भी पानी नहीं डालना। और फिर हमने ले लिया है दो बिग साइज़ के टमाटो, इसे भी हमें ग्राइंड कर लेना है। और कुछ गरम मसाले लिए हैं जिसमें एक बड़ी इलायची, चार छोटी इलायची, एक दालचीनी का टुकड़ा, चार से पाँच काली मिर्च, दो तेज़ पत्ते और हाफ टी स्पून मैंने लिया है शाह ज़ीरा और वन टीस्पून मैंने लिया है यहाँ पे नॉर्मल ज़ीरा जो हम डेली बेस पे यूज़ करते हैं। और बाकी के Ingredients जो है वो मैं साथ साथ आपको बताती जाऊँगी। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है ये इस चम्मच से दो चम्मच ऑयल, और जब ऑयल गर्म हो जाए तो हमें सारे गरम मसाले डाल देना है और एक मिनट के लिए हम इसे फ्राई कर लेंगे। जब हमारे गरम मसाले फ्राई हो जाए तो हम इसमें डालेंगे अनियन और इसे अच्छी तरह से भून लेना है जब तक कि इसका सारा कच्चापन जो है वो दूर हो जाए। ये देखिए बिल्कुल बादामी रंग का हमारा प्याज हो गया है। तो अब मैं इसमें ऐड करूँगी अदरक लहसुन का पेस्ट। तो यहाँ पे मैंने टू टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट लिया है, जिंजर गार्लिक पेस्ट डाल देंगे हम और इसे भी हम अच्छी तरह से भून लेंगे प्याज के साथ में। और जब ये भून जाए तो हम इसमें डालेंगे टमाटर का पेस्ट जो हमने बना के रखा हुआ है। और अब हम फ्लेम को कर देंगे स्लो, बिल्कुल स्लो कर देना है और सारे मसाले डालेंगे। इस रेसिपी में मैंने बहुत ही नॉर्मल मसाले इस्तेमाल किए हैं। यहाँ पे मैंने लिया है one teaspoon turmeric powder, two teaspoon coriander powder और थ्री टीस्पून यहाँ पे मैंने रेड चिली पाउडर लिया है। ये कश्मीरी लाल मिर्च है और अपनी पसंद से आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं। वन टीस्पून मैंने सॉल्ट डाल दिया है और इन तमाम मसालों को जो है हमें अच्छी तरह से भून लेना है।
जब मसाले अच्छी तरह से भून जाए तो मैंने यहाँ पे हाफ कप पानी डाल दिया है ताकि हमारे मसाले जले नहीं। और अब हम डालेंगे बकरे के पाए इसमें जो हमने धो के रखे हुए हैं, और इसे कम से कम दो मिनट तक हम मसालों के साथ भूनते रहेंगे। बहुत ही आसान तरीका मैंने आज आप लोगों के साथ में शेयर किया है। इस तरीके से बिगिनर भी जो है वो बहुत ही टेस्टी पाए बना सकेंगे। इसमें मैंने अब डाल दिया है दो ग्लास पानी। आपकी अपनी पसंद है, आप एक ही टाइम में इतना पानी डाल दीजिए कि आपके पाए भी उसमें गल जाए और शोरबा भी आपका तैयार हो जाए। ये ना हो कि आप पहले कम पानी डालें और फिर बार बार थोड़ा थोड़ा पानी डालते रहोगे तो उससे पाए ख़राब हो जाते हैं। बस अब लीड लगा के हमें पाए को गलने के लिए रख देना है। वो डिपेंड है कि आपके पाए कितने देर में गलेंगे और आपके कुकर पे भी डिपेंड है। तो यहाँ पे मैंने सिक्स विज़ल लिए हैं और जब इसकी सारी प्रेशर निकल गया है तब मैंने इसे चेक किया है। और ये देखिए हमारा शोरबा भी बहुत अच्छे से तैयार हुआ और ये देखिए पाए बहुत ही सॉफ्टली गल गए हैं, बिल्कुल मुंह में घुलने वाले पाए गल के तैयार हुए हैं और शोरबा भी आप देख सकते हैं। तो अब ये हमारे जो शोरबा है पायों का वो तो रेडी हो गया है और अब हम इसमें फाइनली डालेंगे garam masala powder one teaspoon और इसे अच्छी तरह से मिक्स करके पाँच मिनट सिर्फ हमें पकाना है और हमारे पाए जो है वो बिल्कुल रेडी हो जाएंगे सर्व करने के लिए। आप इसे सर्व कर सकते हैं नान, तंदूरी रोटी या रुमाली रोटी के साथ में, ये आपकी अपनी चॉइस है। लेकिन ये रेसिपी है तो बहुत कमाल की, आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो वीवर्स, आज की मेरी रेसिपी यहीं तक थी। I hope आपको ज़रूर पसंद आई होगी और आप भी इसे ज़रूर ट्राई करेंगे। पसंद आई है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो फिर मिलूँगी नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।